नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में अपन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की चर्चा करेंगे एक्सरसाइज फर्स्ट ए matrix की। एक स्टूडेंट के डाउट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को अपन फिर से पढ़ते हैं। सिद्ध कीजिए कि प्रत्येक हर्मिशियन matrix ए को बी प्लस आयोटा सी के रूप में लिखा जा सकता है। ये तो अपने को सिद्ध करना है। सिद्ध क्या करना है? सिद्ध करना है प्रत्येक विषम हर्मिशियन matrix ए को, यानी ए होगी विषम हर्मिशियन matrix, ए को बी प्लस आयोटा सी के रूप में लिखा जा सकता है। तो ये अपने को सिद्ध करना है। तो ये ध्यान से देखिएगा, ए को बी प्लस आयोटा सी के रूप में लिखा जा सकता है, जबकि ए क्या है, विषम हर्मिशियन matrix है। विषम हर्मिशियन का मतलब होता है ए स्टार बराबर माइनस का ए, ये होता है। आगे क्वेश्चन में पढ़ रहे हैं कि जहां बी तथा सी क्रमशः वास्तविक सममित तथा वास्तविक विषम सममित matrix है, यानी बी वास्तविक सममित matrix है, ये दिया हुआ है। तो वास्तविक के लिए बी बार बराबर बी हो जाएगा और सममित के लिए हो जाएगा बी स्टार बराबर बी, यानी बी ट्रांसपोज का बार या बी बार का ट्रांसपोज बराबर बी। और सी क्या दे रखा है, वास्तविक विषम सममित matrix दे रखा है। तो सी वास्तविक विषम सममित matrix है, तो वास्तविक के लिए सी बार बराबर सी और विषम सममित के लिए सी स्टार बराबर माइनस का सी। और सी स्टार को इस प्रकार लिख सकते हैं, सी बार का ट्रांसपोज बराबर माइनस का सी। अब हमें पता है कि ए विषम हर्मिशियन matrix दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो ए स्टार बराबर माइनस का ए लिख सकते हैं, जबकि ए को बी प्लस आयोटा सी के रूप में लिखा जा सकता है। ये अपने को सिद्ध करना है। तो बी प्लस आयोटा सी खुद क्या है एक, तो बी प्लस आयोटा सी खुद को भी एक विषम हर्मिशियन matrix के रूप में लिखते हैं। तो बी प्लस आयोटा सी का स्टार बराबर माइनस का बी प्लस आयोटा सी, इतना तो क्लियर हो ही गया होगा। ए स्टार बराबर माइनस का ए क्वेश्चन में दिया हुआ है और बी प्लस आयोटा सी के स्टार को अपन माइनस का बी प्लस आयोटा सी लिख सकते हैं विषम हर्मिशियन से। लेकिन क्वेश्चन कह रहा है कि ए को ए को किस में लिखना है, बी प्लस आयोटा सी के रूप में व्यक्त करना है। तो हम इस इक्वेशन को काम में लेंगे। इसका मतलब ये नहीं है कि left hand side right hand side के बराबर आएगा तो ये प्रूव होगा। इसका मतलब ये है कि अपन ए को उठाएंगे, ए कह रहा है उसी प्रकार से अपन ने बी प्लस आयोटा सी को व्यक्त किया है। तो बी प्लस आयोटा सी के स्टार को उठाएंगे, उसके बाद में देखेंगे कि वो क्या है खुद, वो खुद एक हर्मिशियन matrix है, विषम हर्मिशियन matrix है, उसी प्रकार से अपन आंसर देंगे। जबकि क्वेश्चन कह रहा है कि ए को बी प्लस आयोटा सी के रूप में व्यक्त करना है, तो ए को बी प्लस आयोटा सी के रूप में व्यक्त कर देंगे। ए खुद विषम हर्मिशियन matrix है, तो अपन ने वो कंडीशन इस पर लगा दी। वो कंडीशन लगाने के बाद अपन ने लेफ्ट हैंड साइड उसका लिया, बी प्लस आयोटा सी का स्टार बराबर होगा बी स्टार प्लस आयोटा का बार हो जाएगा स्टार लगते ही इंटू सी स्टार। तो बी स्टार बराबर बी है, क्वेश्चन में दे रखा है, और आयोटा बार का मतलब माइनस का आयोटा, और सी स्टार का मतलब क्वेश्चन में दे रखा है माइनस का सी। तो अब अपन इसको सॉल्व करेंगे तो ये दोनों माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, यानी बी प्लस आयोटा सी आ जाएगा। तो बी प्लस आयोटा सी खुद क्या हुआ, एक बी प्लस आयोटा सी का स्टार लिया था और बी प्लस आयोटा सी आ गया, इसका मतलब ये हर्मिशियन matrix हुआ, हर्मिशियन matrix हुआ। लेकिन हमें क्या चाहिए था, हमें ए को उठाना था, तो उसकी कंडीशन इस पर लगाई। ए को खुद को नहीं रखेंगे, उसकी कंडीशन को अप्लाई करेंगे, क्योंकि ये एक matrix है, matrix कंडीशन पे होती है। तो ये कंडीशन इस पे लगाएंगे तो ये हमारे पास आंसर आया ये। इसका मतलब ये हुआ कि ए को अपने बी प्लस आयोटा सी के रूप में लिख दिया, यानी ए क्या है, विषम हर्मिशियन matrix है, उसकी कंडीशन इस पे लगाई, उसके बाद में अपन ने ये चीज़ लिख दी है इस क्वेश्चन से, तो ये आंसर हुआ। तो मुझे लगता है कि अब शायद तक डाउट नहीं रहा होगा, क्योंकि विषम हर्मिशियन खुद तो होता है बी प्लस आयोटा सी का स्टार बराबर माइनस का बी प्लस आयोटा सी, लेकिन इसमें हमें कंडीशन अप्लाई करनी थी, सिर्फ कंडीशन का क्वेश्चन है ये। ए स्टार बराबर माइनस का ए है, तो वो ही कंडीशन अपन ने इस पर लगा दी। अब अपन ने लेफ्ट हैंड साइड सोल्व किया ताकि हमारे पास राइट हैंड साइड ये मिले या नहीं मिले, तो राइट हैंड साइड अपन ने ये प्रूव कर दिया। क्वेश्चन में कह रहा था कि ए स्टार बराबर ए स्टार विषम हर्मिशियन matrix है और उसे इस प्रकार लिखा जा सकता है, यानी उसकी कंडीशन इस पे लगानी थी, तो हमने कंडीशन लगा दी और आंसर आया बी प्लस आयोटा सी, और वही हमें लाना था। तो ये हुआ आज का डाउट क्लियर।